राम राम। आज हम Vishnu Sahasranaam के श्लोक पंद्रह की तरफ बढ़ते हैं। पहला चरण, पू पे बड़ी ऊ की मात्रा है, लंबा खींचना है। पू ता के साथ आधा त, पूतात्मा, पूतात्मा। पर दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अ मिक्स करना है। पर माँ के साथ आधा त, मात्मा, परमात्मा। च, च में अ मिक्स करेंगे, च। पहला चरण रिपीट। पूतात, पूतात्मा परमात्मा च। सेकंड चरण, मुंह के साथ आधा क, मुक, ताना। पूरा शब्द होने के बाद ना पे अनुस्वार आधा म, मुक्तानाम पर। हम लोग परमा बोल देते हैं, इस जगह पर ध्यान देना है, दोनों अक्षर पूरे हैं, दोनों में अ मिक्स करना है। पर मा, परमा। गति, ग में अ मिक्स किया, गति, ती में ई की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ा ही, गति ही। सेकंड चरण रिपीट, मुक्तानाम परमा गति ही। पहला और दूसरा चरण साथ में, पूतात्मा परमात्मा च मुक्तानाम परमा गति। तीसरा चरण, अ व आधा य पूरा, अव्य, अव्य, य में अ मिक्स कर दिया, अव्य। एंड then एक और य है, उसमें वापस अ मिक्स करते हुए कैसे बोलेंगे? अव्यय, अव्यय। य में अ की मात्रा थी इसलिए विसर्ग को पढ़ लिया ह। वापस ध्यान देना, अव्य, यहां तक एक य पूरा हुआ है, अव्य, एंड then एक और य है तो अव्यय, अव्यय। पुरु, दोनों मात्रा छोटी, लंबा नहीं खींचना। पुरु, श के अंदर अ मिक्स करना है, पुरुष, श में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ना है ह, पुरुष। सा, क्षत्रिय लिखा हुआ है सा के बाद, क्षत्रिय का मतलब क्या होता है? आधा क और श से षटकोण पूरा, तो सा के साथ आधा का जोड़ेंगे साक, और श पर ई की मात्रा साक्षी। तीसरा चरण रिपीट, अव्यय पुरुष साक्षी। चौथा चरण वही वापस, क्षत्रिय है पहला अक्षर, आपको आधा क मिक्स करना नहीं भूलना है। क्षे, क्षे, श पे एक ही मात्रा लगी, क्षे, त्र में अ मिक्स करेंगे, क्षेत्र ज्ञो, क्षेत्रज्ञो। ज्ञो के बाद एस जैसा अवग्रह आपको लंबा खींचना है और लंबा खींचते हुए जो अवग्रह के बाद में क्षत्रिय उसका आधा क बोलना है। कैसे? क्षेत्रज्ञोक, क्षेत्रज्ञोक, क आ गया, श से षटकोण पूरा, उसमें अ मिक्स कर देंगे, क्षेत्रज्ञोक्ष, और र भी है, क्षेत्रज्ञोक्षर।
एव, व में अ मिक्स किया, एव, च में अ मिक्स किया, च। चौथा चरण रिपीट, क्षेत्रज्ञोक्षर एव च। तीसरा और चौथा चरण साथ में, अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोक्षर एव च। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, पूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमा गतिः अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोक्षर एव च। एक बार वापस, पूतात्मा परमात्मा च मुक्तानां परमा गतिः अव्ययः पुरुषः साक्षी क्षेत्रज्ञोक्षर एव च। श्लोक का अर्थ देखते हैं। पूतात्मा, दो शब्द हैं, पूत धन आत्मा। पूत का अर्थ होता है पवित्र आत्मा यानी आत्मा, पवित्र आत्मा। परमात्मा, इसमें दो शब्द परम धन आत्मा। परम यानी जो श्रेष्ठ है, आत्मा यानी जो श्रेष्ठ आत्मा, मतलब जो परम श्रेष्ठ, हमेशा के लिए शुद्ध। हमको पता है परमात्मा आत्मा से ऊपर है और वो परम श्रेष्ठ हैं। तो उसी को थोड़ा और डिफाइन करके बताया गया है कि जो परम श्रेष्ठ हैं, आत्मा मलिन नहीं होती है, उसी तरह जो परम श्रेष्ठ है वो भी नित्य शुद्ध है, मुक्त स्वभाव वाला है, किसी कोई भी उनको बांध नहीं सकता। तो ये हो गई परम श्रेष्ठ नित्य शुद्ध मुक्त स्वभाव वाले परमात्मा। मुक्ता नाम, मुक्ता नाम यानी मुक्त पुरुषों की, परमा यानी परम, और परम यानी श्रेष्ठ, और गति, गति मतलब जो मुक्त पुरुष हैं उनको जो सर्वश्रेष्ठ गति मिलती है। जब आप इस संसार के बंधन को पार कर जाते हो उसके बाद जो गति होती है उसको बोलते हैं मुक्तानाम परमा गति ही, मतलब मुक्त पुरुषों की सर्वश्रेष्ठ गति स्वरूप। अव्यय, व्यय यानी होता है खर्च, जिसका विनाश हो रहा है, जो नाश को प्राप्त हो रहा है। तो जो अव्यय मतलब कभी भी विनाश को प्राप्त न होने वाले पुरुष। पुरु, पुर का अर्थ होता है शरीर और शयन, तो पुरु धन या पुरुष का अर्थ क्या हुआ? जो शरीर में, पुरु, पुर का अर्थ क्या हुआ? शरीर। तो जो शरीर में शयन करने वाले हैं उनको बोलते हैं पुरुष। साक्षी, साक्षी का अर्थ होते ही हमको क्या पता चल जाता है ना कि जिसने सब कुछ देखा हो वो होता है साक्षी, ठीक है। तो यहाँ पर है कि जो बिना किसी परेशानी के भी, जैसे आप किसी के साक्षी कब बन सकते हो? जब आप उसके सामने हो, आपने या तो वो बात सुनी है या वो बात देखी है। लेकिन भगवान हमको ना दिखते हुए भी हमारी हर बात के साक्षी हमने क्या कर्म किया है, हम क्या कर रहे हैं और हमारे अलावा भी इस संसार के लोग क्या क्या कर रहे हैं, उन सब की साक्षी कौन है? परमात्मा। तो इसीलिए उनको बोला है कि जो बिना किसी व्यवधान के सब कुछ देखने वाले हैं। देन क्षेत्रज्ञो, इसमें दो शब्द हैं, एक तो क्षेत्रज्ञ और एक है अक्षर। क्षेत्रज्ञ यानी हमने गीता जी के अध्याय तेरह में भी इस शब्द को देखा कि क्षेत्र का अर्थ होता है शरीर और क्षेत्रज्ञ यानी जो शरीर को जानने वाले हैं। तो इसी तरह यहाँ पर भी वही अर्थ है, क्षेत्रज्ञ अर्थात जो इस संपूर्ण शरीर को जानने वाले हैं। अक्षर, शर यानी होता है जो नाश को प्राप्त होता है, अक्षर जो कभी भी क्षीण नहीं होते। तो पूरा अर्थ क्या निकला? पवित्र आत्मा, परम श्रेष्ठ, नित्य मुक्त स्वभाव वाले, मुक्त पुरुषों को जो सर्वश्रेष्ठ गति होती है वो गति स्वरूप, कभी विनाश को प्राप्त न होने वाले, इस शरीर में शयन करने वाले, बिना किसी व्यवधान के सब कुछ देखने वाले, शरीर को क्षेत्र अर्थात इस शरीर को जानने वाले और कभी भी क्षीण न होने वाले। यहाँ पर भगवान विष्णु के सहस्त्र नाम के कुल सत्रह नाम पूरे होते हैं। हमने एक से नौ श्लोक नंबर चौदह में देखे थे और आज दस से सत्रह ये नाम आज के श्लोक में कंप्लीट हुए। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलू नहीं। नारायण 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 नारायण।